वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल यानी WGC ने शुक्रवार को मार्च तिमाही के लिए दुनिया भर में सोने की मांग और सप्लाई से जुड़े कुछ आंकड़े जारी किए। आंकड़े गौर करने वाले हैं। WGC की रिपोर्ट में पता चला कि मार्च तिमाही के दौरान दुनिया भर में ज्वेलरी के लिए सोने की मांग एक फीसद बढ़ी है और बढ़कर 478 टन हो गई है। भारत में सोने की मांग 17 फीसद गिर गई है ज्वेलरी के लिए, ये ध्यान देने वाली बात है। दुनिया भर में सोने की मांग निवेश के लिए इक्यावन फीसद गिर गई है। ज्वेलरी के लिए एक परसेंट बढ़ी, लेकिन निवेश के लिए इक्यावन फीसद गिर गई है। इस बीच बैंकों की तरफ से, केंद्रीय बैंकों की तरफ से जोरदार उछाल देखा गया है खरीदारी में। मार्च तिमाही के दौरान दुनिया भर के केंद्रीय बैंकों ने गोल्ड खरीद एक सौ छिहत्तर फीसद बढ़कर दो सौ अट्ठासी टन रही है। इस बीच गोल्ड की कीमतें लगातार ऊपर स्तर पर बनी हुई हैं। भारत में कल बासठ हज़ार रुपये से ज़्यादा प्रति 10 ग्राम का भाव एमसीएक्स पर छुआ और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी सोने लगातार रिकॉर्ड ऊंचाई पर बना हुआ है। सर, कीमतें लगातार ऊंची क्यों बनी हुई हैं, इसकी क्या वजह है और भारत में मांग का पर क्या असर होगा इसका?
शुभम, WGC की रिपोर्ट में कई सारे महत्वपूर्ण संकेत हमें मिल रहे हैं भारतीय बाजार को लेकर और पूरी दुनिया में गोल्ड के मार्केट को लेकर। गोल्ड की कीमतें लगातार रिकॉर्ड ऊंचाई पर बनी हुई हैं, जिसके कुछ कारणों पर हम कल विस्तार से बात कर चुके हैं Money Central में, जहां आप देख सकते हैं उसको। अमेरिका में बैंकिंग क्राइसिस काफ़ी गहरी हो रही है, बढ़ रही है, जिस पर आज हम कुछ और नई जानकारियों के साथ आपके सामने आएंगे, अभी बताएंगे। लेकिन जो, जो दबाव है मंदी का, उसे देखते हुए दोनों, दोनों मूल्यवान धातुएं सोना और चांदी रिकॉर्ड लेवल पर है। चांदी की कीमत भी कल अठहत्तर हज़ार रुपये का स्तर पार कर गई थी, रिकॉर्ड ऊंचाई पर थी। तो सोने और चांदी की मांग कई सारी संभावनाओं के कारण, बैंकों की समस्याएं, करेंसी के साथ के क्राइसिस, मंदी को लेकर, इनको लेकर ऊंचाई पर बनी हुई हैं। दूसरी तरफ जो महत्वपूर्ण बात WGC की रिपोर्ट में कही गई, जो भारत की बाजार के लिए के लिए ज़रूरी है कि भारत में सोने की महंगाई अब जिस स्तर तक पहुंच गई है, बासठ हज़ार के ऊपर के रुपए से ऊपर तक पहुंच गई है, वहां भारत में सोने की मांग घटने की संभावना है। उसमें हमने गिरावट पिछली बार भी देखी। WGC की रिपोर्ट कह रही है कि जून और सितंबर के क्वार्टर में, यानी अगली दो तिमाहियों में भारत में सोने की मांग में कमी आएगी, क्योंकि सोने की बढ़ी हुई कीमतें खरीद के उत्साह को सीमित कर रही हैं और चूंकि सोने की महंगाई इस साल लगातार बने रहने वाली है, इसकी संभावना दिख रही है, तो सोने की डिमांड में कमी आएगी, ऐसा WGC की रिपोर्ट बता रही। और तीसरा और महत्वपूर्ण संकेत जो WGC की रिपोर्ट में मिला है, वो सोने की सरकारी खरीद का है, बैंकों की तरफ से खरीद का है। इस पर हम विस्तार से आपको Money Central में बता चुके हैं कि आखिर दुनिया के बैंक, सेंट्रल बैंक इतना सोना खरीद क्यों रहे हैं। जब Economicom में हम एक बार आपको पूरा, पूरा बता चुके हैं, उसका लिंक इस प्रोग्राम में मिल, में आपको मिल जाएगा, जिससे आप समझ पाएंगे कि दुनिया के केंद्रीय बैंक, रिजर्व बैंक और बाकी बैंक इतना ज़्यादा सोना क्यों खरीद रहे हैं, जबकि सोना और करेंसी का कोई रिश्ता नहीं बचा है।
Economicom में।
आखिर सोने के भंडार क्यों बनाए जा रहे हैं, किस तरीके का डर है इन्हें है, भविष्य में किस किस तरीके की परिस्थितियां बनती दिखाई दे रही हैं, वहाँ ये समझ सकते हैं। WGC की रिपोर्ट ने इस ट्रेंड पर मोहर लगाई है कि दुनिया के बैंकों ने सबसे बड़े ग्राहकों के तौर पर बाजार में सोने की खरीद की है।